Hello students, welcome to the pnt coaching classes, learn easily and smartly. तो आज हम पढ़ने वाले हैं class 6 geography chapter 2 globelatitudesandlongitudes का नेक्स्ट क्वेश्चन, जिसमें बोला गया है fill in the blanks, यानी कि ब्लैंक्स दिए हैं, इनको आपको फिल करना है, यानी कि भरना है। तो चलिए इनको देखते हैं वन बाय वन। तो सबसे पहले ब्लैंक में दिया हुआ है कि the true shape of the earth is blank. जो ट्रू शेप है, जो सही वाला शेप है अर्थ का, वो क्या होता है? तो देखिए स्टूडेंट्स, ये हमारी अर्थ है। ओके, जो अर्थ है वो स्फेयर नहीं होता है, गोला नहीं होता है। ये जो है ना, ये पोल्स के पास में थोड़ी सी चपटी होती है, फ्लैट होती है। ओके, फ्लैटन होती है। तो ये जो शेप होता है ये स्फेयर नहीं होता है। ओके, यहाँ पे ये चपटी होती है, तो उसको क्या बोलते हैं? इसको हम बोलते हैं ऑबलेट स्फेरॉइड। ऑबलेट स्फेरॉइड यानी कि अंडे के आकार का, जो कि चपटा होता है ना अंडा भी, स्फेयर नहीं होता है, उस टाइप का। इसको और क्या बोल सकते हैं? ऑबलेट एलिप्सॉइड। ओके, इसको क्या बोल सकते हैं? ऑबलेट एलिप्सॉइड। या इसको और क्या बोल सकते हैं? एलिप्टिकल। इन सभी का इंटेंशन यानी कि मतलब ये है कि ये अंडे के आकार का होता है। तो आपको तीनों नहीं लिखना है स्टूडेंट्स, या तो ऑबलेट स्फेरॉइड लिखेंगे, या फिर ऑबलेट एलिप्सॉइड लिखेंगे, या फिर एलिप्टिकल लिखेंगे। ये तीनों ही आंसर बेसिकली बिल्कुल सही है। ओके, क्लियर है? चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। सेकेंड ब्लैंक है the ends of the axis north pole and south pole. जो एक्सिस होती है, देखो हमारा जो ये अर्थ होता है ना, इस अर्थ के सेंटर से जो लाइन जाती है उसको हम बोलते हैं एक्सिस। क्या बोलते हैं स्टूडेंट्स? इसको हम बोलते हैं एक्सिस। ओके, तो इस एक्सिस के जो एंड पॉइंट है वो एंड पॉइंट क्या है? ये है हमारा नॉर्थ पोल और ये क्या है? South pole. क्लियर है? तो वही बोला है कि इस एक्सिस के जो एंड्स होते हैं, जो एंड पॉइंट्स होते हैं, वो कहाँ होते हैं? नॉर्थ पोल पे और दूसरा होता है साउथ पोल पे। क्लियर है स्टूडेंट्स? ओके, नेक्स्ट ब्लैंक में क्या दिया हुआ है? Blank is the exactly half way between the two poles. Okay, यहाँ पे अब देखिए अर्थ है हमारा, मान लेते हैं। ओके, इस अर्थ के जो बीच से एकदम एकदम बीच से जो हॉरिजॉन्टल लाइन जाती है, जो हॉरिजॉन्टल लाइन जाती है, इसको हम बोलते हैं इक्वेटर। क्या बोलते हैं स्टूडेंट्स इसको? इक्वेटर बोलते हैं। ओके, जो हॉरिजॉन्टल लाइन जाती है उसको इक्वेटर, और जो वर्टिकल लाइन होती है द प्राइम मेरिडियन। ये आपको याद होना चाहिए। तो ये जो इक्वेटर है ना, ये एग्जैक्टली हाफ वे, यानी कि एग्जैक्टली वो दो इक्वल हाफ में तोड़ देता है। तो ये जो दो चीजें टूटती है, तो क्या टूट रही है? इधर साइड पे नॉर्थ पोल, इधर साइड पे साउथ पोल। तो दो पोल होते हैं। तो वही बात बोल रहा है कि टू पोल्स के बिटवीन, यानी कि एकदम बीच में, दो पोल के एकदम बीच में जो एग्जैक्टली हाफ करती है लाइन, उसको हम क्या बोलते हैं? इक्वेटर बोलते हैं। क्लियर है स्टूडेंट्स? चलिए नेक्स्ट ब्लैंक देखते हैं। The blank help us to locate any place on the surface of the earth.
तो ऐसा क्या है जो हेल्प अस, अस यानी हमारी हेल्प करता है टू लोकेट एनी प्लेस, यानी कि कोई भी प्लेस को लोकेट करना है, पता करना है कि वो कहाँ पर है। ओके, पूरे अर्थ के सरफेस में कोई प्लेस कहाँ पर है, on the surface of the earth, तो अर्थ के सरफेस पर कोई भी प्लेस, एनी प्लेस यानी कोई भी प्लेस लोकेट करना है, पता करना है कहाँ है, तो हमारी हेल्प कौन करता है, किसके जरिए हम पता करते हैं कि कोई भी प्लेस कहाँ पर है, तो Latitudes एंड Longitudes ये दोनों हेल्प करते हैं। अभी हमने देखे थे लेटीट्यूड क्या होते हैं, हॉरिजॉन्टल लाइन होती है, एंड लॉन्गिट्यूड क्या होता है, वर्टिकल लाइन होती है। तो जहां पे भी दोनों लाइन क्रॉस करते हैं तो उस प्लेस को हम लोकेट कर सकते हैं, पता कर सकते हैं। जैसे एग्जाम्पल के लिए ये हमारा अर्थ है, मान लीजिए ये एक लेटीट्यूड है और ये एक लॉन्गिट्यूड है, तो दोनों यहाँ पे कट किए, तो इस कट जो कट पॉइंट है यहां से हम पता कर सकते हैं कि वो पर्टिकुलर प्लेस कहां पर है। ओके, तो कोई भी प्लेस अर्थ पे कहां पर है उसके लिए हम Latitudes और Longitudes दोनों की हेल्प लेना जरूरी होता है। कोई एक काम नहीं कर सकता है, क्रॉस पॉइंट नहीं मिलेगा ना हमको, जो क्रॉस पॉइंट मिलना चाहिए तभी तो पता चलेगा कि वो प्लेस कहां पर है। क्लियर है स्टूडेंट्स? तो लेटीट्यूड भी चाहिए एंड लॉन्गिट्यूड भी चाहिए। क्लियर? नेक्स्ट ब्लैंक है, there are blank parallels in each hemisphere. तो बोल रहा है देयर आर यानी कि यहाँ पे जो पैरेलल्स हैं ये क्या है मैं समझा रहा हूं, ईच हेमिस्फीयर, हर एक हेमिस्फीयर में। तो पहला क्वेश्चन आता है कि हेमिस्फीयर क्या है, राइट? तो देखिए अगर ये हमारी अर्थ है, इस अर्थ के एकदम बीचों बीच से जो हॉरिजॉन्टल लाइन जाती है इसको हम क्या बोलते हैं, इक्वेटर। क्या बोलते हैं इसको, हम बोलते हैं इक्वेटर। तो ये इक्वेटर के इधर भी हमको आधा स्फीयर मिलता है और नीचे साइड भी आधा स्फीयर मिलता है। तो आधा स्फीयर जो मिल रहा है, इस आधे स्फीयर को हम इंग्लिश में बोलते हैं हेमी स्फीयर। हेमी मतलब आधा, तो आधा स्फीयर यहाँ पे ऊपर साइड पे नॉर्थ पोल के साइड पे एंड आधा हेमिस्फीयर या हेमिस्फीयर बोल सकते हैं आप साउथ पोल के साइड मिल रहा है। अब देखिए ऐसा नहीं है स्टूडेंट्स कि पूरे अर्थ में सिर्फ एक ही लेटीट्यूड होता है, हॉरिजॉन्टल लाइन होती है, ऐसे और भी बहुत सारे लेटीट्यूड होते हैं जो कि एक दूसरे के पैरेलल होते हैं। पैरेलल मतलब एक दूसरे को कट नहीं करते हैं, ये एक दूसरे के पैरेलल होते हैं। तो अब यहां बोला गया है कि हर एक ईच यानी कि हर एक हेमिस्फीयर यानी कि सिर्फ इस पार्ट की बात करें अगर, तो इस पार्ट में कुल कितने पैरेलल्स होते हैं, ये पैरेलल्स कितने होते हैं, तो 89 पैरेलल्स इधर भी होते हैं, 89 पैरेलल्स इधर भी होते हैं। तो हर एक हेमिस्फीयर में कितने होते हैं, 89, इधर भी 89 और इधर भी 89। ओके स्टूडेंट्स, क्लियर है? आई होप स्टूडेंट्स आपको ये क्लियर हो गया होगा। अगर आपको हमारी वीडियो से कुछ भी सीखने मिला या नॉलेज मिला तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड वीडियो को लाइक जरूर करें। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।